भारतीय संविधान इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन संविधान संविधान उन प्रावधानों का संग्रह है जिसके आधार पर किसी देश का शासन चलाया जाता है। राज्य व्यवस्था पॉलिटी। राज्य व्यवस्था संविधान का व्यवहारिक प्रयोग है या संविधान को लागू करने के क्रम में जो विषय और मुद्दे उभर कर सामने आते हैं, उनको सामूहिक रूप से राज्य व्यवस्था कहते हैं। संविधान सभा ने 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में अपना काम पूरा कर लिया था और 26 जनवरी 1950 को यह संविधान लागू हुआ। इसी दिन की याद में हम हम भारतीय हर वर्ष 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। संविधान को पूर्ण रूप से तैयार करने में दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन का समय लगा था। दुनिया की सबसे लंबी संविधान भारत की संविधान है एवं दुनिया की सबसे छोटी संविधान मोनाको देश का संविधान है। संविधान सभा की पहली बार मांग अनौपचारिक रूप से अठारह सौ पंचानवे में बीजी तिलक ने की एवं भारतीयों की ओर से संविधान सभा की औपचारिक रूप से मांग उन्नीस सौ चौंतीस में स्वराज पार्टी की तरफ से रांची में एम एन राव ने सबसे अधिक बार मांग की। संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार बी एन राव बने। संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को दिल्ली के सेंट्रल हॉल में हुई एवं दूसरी बैठक 11 दिसंबर 1946 को हुआ और तीसरी बैठक 13 दिसंबर 1946 को। प्रस्तावना को संविधान की कुंजी कहा जाता है। प्रस्तावना का उद्देश्य पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 13 दिसंबर 1946 को पेश किया और 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को यह उद्देश्य पास हुआ।